Hello students, NCERT maths class tenth में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली पंद्रह दशमलव एक का प्रश्न क्रमांक सात हल करेंगे। तो आइए सबसे पहले प्रश्न पढ़ लेते हैं। इसमें दिया गया है कि तीन विद्यार्थियों के एक समूह में से दो विद्यार्थियों के जन्मदिन एक ही दिन न होने की प्रायिकता जीरो दशमलव नौ नौ दो है। इसकी क्या प्रायिकता है कि इन दो विद्यार्थियों का जन्मदिन एक ही दिन हो? तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, एक ही दिन ना होने की प्रायिकता, तो किसी घटना के ना होने की प्रायिकता ये दी गई है जीरो दशमलव नौ नौ दो। तो हमें किसी घटना के होने की प्रायिकता ज्ञात करना है, तो वही फॉर्मूला लगाएंगे जो प्रश्न क्रमांक पाँच में लगाया था। तो हम यहाँ पे लिखेंगे जन्मदिन ना होने की प्रायिकता कितनी दी गई है, जन्मदिन एक ही दिन ना होने की प्रायिकता जीरो दशमलव नौ नौ दो है। तो हमने लिख लिया जन्मदिन एक ही दिन ना होने की प्रायिकता पी ई नॉट ना होने के लिए ना होने के लिए पी ई नॉट का इस्तेमाल किया जाता है, तो जीरो दशमलव नौ नौ दो। तो और ज्ञात क्या करना है, जन्मदिन दो विद्यार्थियों का जन्मदिन एक ही दिन हो, तो जन्मदिन एक ही दिन होने की प्रायिकता। उसके पहले हम ये लिख लेंगे कि दो विद्यार्थियों के, ऐसा इसलिए क्योंकि दो विद्यार्थी हमें दिए गए हैं, दो विद्यार्थियों के जन्मदिन एक ही दिन ना होने की प्रायिकता पी ई नॉट बराबर जीरो दशमलव नौ नौ दो और जन्मदिन एक ही दिन होने की प्रायिकता हमें ज्ञात करना है। तो इसे हम पी ई से दर्शाएंगे और ये हमें दी गई है ज्ञात करने के लिए, तो ज्ञात की करना है यानी कि, तो फॉर्मूला लगाएंगे तो हम लिखेंगे सूत्र, और ये सूत्र होता है कि किसी घटना के घटित होने की और किसी घटना के ना घटित होने की प्रायिकताओं का योग एक होता है। तो किसी घटना के घटित होने की प्रायिकता हो जाएगी पी ई और किसी घटना के घटित ना होने की प्रायिकता हो जाएगी पी ई नॉट, और दोनों का योग कितना होगा, एक होगा। तो पी ई कितना है हमें ज्ञात करना है, तो हमने लिखा पी ई तो हमें ज्ञात करना है, लेकिन पी ई नॉट कितना है, तो पी ई नॉट आप बताइए कितना है, जीरो दशमलव नौ नौ दो। तो हमने यहाँ पे लिखा जीरो दशमलव नौ नौ दो बराबर कितना हो जाएगा, बराबर एक हो जाएगा। तो अब इसका हम इस तरह पक्षांतर कर देंगे, तो पी ई बराबर one minus zero point nine nine two. अब इसमें हम घटा देंगे तो पी ई बराबर एक में से इतना घटाना है, तो एक को हम लिख सकते हैं एक दशमलव लगा के जीरो चाहे जितने बढ़ा दें, लेकिन दशमलव के बाद यहाँ तीन अंक है इसलिए हम इसमें भी तीन जीरो बढ़ा दे रहे हैं। फिर इसके बाद घटाना है जीरो दशमलव नौ नौ और दो, तो इसमें हम माइनस कर देंगे। तो शून्य के मान लेते हैं दस, दस में से दो चले जाएंगे तो बचेगा आठ। यहाँ हमने दस माना हुआ था, तो अब क्या होगा कि यहाँ पे हमने एक इसको दे दिया था तो यहाँ पे बचेगा नौ, नौ में से नौ जाएंगे तो बचेगा जीरो। यहाँ भी नौ में से नौ जाएंगे तो कितना बचेगा जीरो, क्योंकि इसको उधार दिया था यहाँ भी नौ बचा दशमलव। अब ये इसको उधार दिया था तो यहाँ पे कुछ भी नहीं बचा, तो जीरो में से जीरो जाएगा तो जीरो, तो जीरो दशमलव जीरो जीरो आठ ये हो जाएगी जब दो विद्यार्थियों के जन्मदिन ना होने की प्रायिकता, जन्मदिन होने की प्रायिकता सॉरी। तो यहाँ पे लिख देंगे दो विद्यार्थियों के एक ही दिन जन्मदिन होने की प्रायिकता की प्रायिकता, और ये कितनी होगी, जीरो दशमलव जीरो जीरो आठ होगी। इस तरीके से हमें प्रश्न क्रमांक सात सॉल्व करना है। आइए स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। तो आप यहाँ से इसका सॉल्यूशन जो है इसको लिख सकते हैं। इसके बाद ये उम्मीद है कि आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए आप free online coaching की प्लेलिस्ट पर जाकर वहां से क्रम अनुसार अध्ययन कर सकते हैं। Thank you.